Hello everyone, welcome back to my channel Insight Law. आप सबका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं SOURCES OF HINDU LAW के। जो हिंदू लॉ हम आज तारीख में देखते हैं, कहाँ से आया है, कैसे आया, कितने तरीके के सोर्सेज होते हैं, हम सारी बातें आज करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। हिंदू लॉ का जो क्ल-, अ, मतलब जो जितने भी सोर्सेज हैं उनको दो कैटेगरीज में डिवाइड करा गया है। एक है एंशिएंट सोर्सेज जो कि हमारे वेद हो गए, स्मृति हैं, श्रुति वगैरह हैं। बाकी हैं मॉडर्न सोर्सेज जैसे कि बेसिकली आपका हिंदू कोड जिसके अंदर आपके चार एक्ट्स आती हैं, वो हो गए, जुडिशियल डिसीजंस हो गए, ये सारी चीज़ें जो है हमारे मॉडर्न सोर्स में आती हैं। एंशिएंट सोर्स को चार हिस्सों में क्लासीफाई करा गया है। सबसे पहले सबसे पुरानी है श्रुति, स्मृति आई उसके बाद, उसके बाद डाइजेस्ट और कमेंट्रीज आई, उसके बाद आए हमारे कस्टम्स एंड फिर वहाँ पे एंशिएंट सोर्स हमारा खत्म हो गया। हम इन चारों सोर्सेज को डिटेल में देखेंगे, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे श्रुति। श्रुति क्या होता है? श्रुति का मतलब होता है आपने क्या सुना। पहले लोग इतना ज़्यादा लिखते नहीं थे, इतने पेपर नहीं थे, इनका कुछ नहीं था, पहले बोली जाती थी चीज़ें। तो ये माना गया था इंडिया के अंदर कि जो उस टाइम पे हमारे संत या हमारे जो ऋषि मुनि थे वो इस लेवल तक स्पिरिचुअलिटी में पहुँच चुके थे कि उनको इतना ज़्यादा ज्ञान हो चुका था, चाहे वो समाज का था, चाहे वो किसी भी चीज़ का। जैसे बहुत पुराने बहुत नामी ऋषि मुनि हैं, उन सबको क्या बहुत सारी चीज़ों की जानकारी थी। वो they were like the had the reach the maximum highest spirituality level. उनको सबसे ज़्यादा बहुत अच्छे से नॉलेज थी वेद वगैरह हर एक चीज़ की। तो उन्होंने क्या करा, श्रुति। एक आदमी सपोज देखो, मैं आपको चाहे कितने भी नोट्स में है कुछ भी चीज़ लिख कर दे दूँ, बट जब भी एक टीचर भी पढ़ाता है ना, तो वो जितनी भी चीज़ें बोलता है हर चीज़ लिखी नहीं होती, लेकिन वो हर चीज़ जो बोलता है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसलिए जो ऋषि मुनि ने जो सुना, जो समझा उन्होंने अपने ज्ञान से, फिर आगे वो उस ज्ञान को इम्पार्ट करते गए। तो लोगों ने श्रुतियों को कैसे याद करा कि हमने क्या सुना था, हमने जो सुना उससे हमने क्या समझा, हमने कितनी चीज़ें सीखी, उसको श्रुति कहा जाता है। बेसिकली what is heard, जो ये वर्ड है श्रु, इसका मतलब होता है सुनना, ठीक है। तो ये माना जाता है कि भाई जो श्रुति हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे डिवाइन तरीके से इस जो है इस सोर्स को डिफाइन करा गया है। ये हमें रिलेशन बताता है एकदम प्योर पायस का, जब इंसानों का डायरेक्ट बहुत प्योर रिलेशन बन गया था भगवान के साथ, ये हमें उनके बारे में बताता है, ठीक है। यहाँ पे वेदों की बात करी गई है। वेद इज़ अ वर्ड जो मुझे आज शायद समझाने की ज़रूरत नहीं है, हम सब जानते हैं। वेद का इतना बड़ा कॉन्सेप्ट है, वेद हमें हर एक चीज़ के बारे में बताते हैं, चाहे वो श-, कोई भी चीज़ थी, चाहे वो म्यूज़िक था, चाहे वो कोई मंत्र थे, हर एक चीज़ के बारे में बताते हैं। वेदों के अंदर कोई हमें रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं लिखे गए, कोई सेक्शन नहीं दिया गया, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, ऐसा कुछ नहीं है। हमें वो खाली बताते हैं चीज़ें कि हमें शादी के क्या महत्व हैं, कैसे करनी है, सक्सेशन कैसे होना है, एडॉप्शन क्या है। जितने भी हम डेली ह्यूमन रिलेशंस बनाते हैं, या फिर हम जो भी चीज़ करते हैं अपनी लाइफस्टाइल में, हर एक चीज़, चाहे वो म्यूज़िक है, चाहे वो डांसिंग है, चाहे वो कोई भी चीज़ है, वो हमारे वेद में लिखी हुई थी। हम सब जानते हैं चार हमारे वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ठीक है, ऋग्वेद सबसे पुराना है और उनमें अथर्ववेद सबसे नया है। ऋग्वेद के अंदर one zero two eight hymns है। ठीक है, अगर आप ये लिख देंगे एग्जाम में तो थोड़ा अच्छा सा इंपैक्ट पड़ेगा। तो I hope श्रुति यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करेंगे स्मृति की। हम ओवर द इयर्स चीज़ें बैठ के सुनते रहे सुनते रहे, हम थोड़ा सा आगे बढ़े, अब हम चीज़ें लिखने आ गए। हमने लोगों ने जब भाई श्रुतियाँ बोली, ऋग वेद सॉरी वेद बोले, हमने सुने। अब टाइम आया जो हमने सुना उसको सीख कर लिखने का। मैं आज आपको क्लास ले रही हूँ, उतना सब बता रही हूँ, आप मेरी बात सिर्फ सुन रहे हो बैठ के। अब एग्जाम में जाकर लिख के आओगे ना, अब लिखोगे क्या जो आपको याद रहेगा, जो सुना हुआ आपको याद रह जाता है या जो पढ़ा हुआ आपको याद रह जाता है, आप वो एग्जाम में लिख कर आते हो। तो यही चीज़ें हमारी स्मृतियाँ थी। स्मृतियाँ is basically a more you know forward form of Shruti. Shruti हमने सुनी, समझी, वो सब करा, उसके बाद हम इन्हें लिखने लग गए। ठीक है, स्मृतियाँ is basically a written form. इसमें हमारी मनुस्मृति है, मनु को पहला ह्यूमन बीइंग भी माना जाता है। ठीक है, याज्ञवल्क्य स्मृति है और हमारी नारद स्मृति है। याज्ञवल्क्य एक बहुत बड़े ऋषि थे, जब सीता माँ छोटी थी तो उस टाइम पर ये मिथिला में मौजूद थे और इन्होंने अपनी याज्ञवल्क्य स्मृति जो है वो भी मिथिला में ही लिखी थी। ठीक है, ये वहाँ पर प्रेजेंट थे। तो तीन तरीके की मेन स्मृति है हमारी, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति और नारद स्मृति। हम तीनों के बारे में देखेंगे, तीनों क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारी मनुस्मृति क्या कहती है। मनुस्मृति बेसिकली फोकस करती है, उसने बोला कि धर्म से ऊपर कुछ नहीं है और हमें रोज हमें अपनी ज़िंदगी में क्या काम करने हैं, क्या काम नहीं कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें वो हमें बताते हैं मनुस्मृति। तो इसीलिए उसको क्या, उसको हाईएस्ट अथॉरिटी दी गई और उससे बोला कि इसे बेहतर तरीके से धर्म नहीं बताया गया कहीं भी। इसकी जो अथॉरिटी है या, या इनका जो चलन है वो पूरे देश में चलता था, ऐसा नहीं किसी एक हिस्से में चलता है या एक हिस्से में नहीं चलता है। ऑल ओवर द कंट्री इसकी सुप्रीम अथॉरिटी हुआ करती थी और ये हर जगह फॉलो होते थे। इसके बाद आई हमारी यज्ञ स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति जो कि मिथिला में लिखी गई थी। याज्ञवल्क्य ने, मिथिला सबको पता है सीता माँ की बर्थ प्लेस है। इसके अंदर एक हज़ार दस श्लोक थे और उन्होंने हमें इसमें बहुत अच्छे तरीके से, एक होता है ना, आया एक इंसान बोलने लग गया, पढ़ाने लग गया, चला गया, एक होता है फॉर्म है पढ़ाने का, उसने फ्लो चार्ट्स बनाए, उसने आपको तरीके से स्टेप बाय स्टेप बताया, बेटा इसके स्टेप के बाद ये आएगा। तो इसका जो कंपोजिशन था उस टाइम पर जितनी भी टेक्स्ट अवेलेबल थी, याज्ञवल्क्य स्मृति जो है उस टाइम पे सबसे बेस्ट टेक्स्ट मानी जाती थी क्योंकि बहुत अच्छे से क्लासीफाई करके समझाई गई थी।
बहुत तरीके से इसको पढ़ाया जा रहा था, बहुत अच्छे तरीके से इसको लिखा हुआ था। एक किताब एक आदमी ने लिखी है, कुछ कंटेंट आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, कोई हेडिंग नहीं है, बस एक पेपर उठाया और लिखता चला गया। एक आदमी ने आपको प्रॉपर फ्लो चार्ट बना के दिए, आपको बताया इस स्टेप के बाद ये होगा, ऐसी सिचुएशन आएगी तो ये करो, प्रॉपर तरीके से क्लासिफिकेशन करा हुआ है चीज़ों का। तो याज्ञवल्क्य स्मृति के उस टाइम पे सबसे बेस्ट मानी जाती थी, बहुत सोफिस्टिकेटेडली बनाई गई थी और बहुत अच्छे तरीके से इसको जो है कस्टमाइज करा गया था। इसके बाद आई हमारी, मतलब इसके बाद नहीं, I am, I really don't know the sequence of this, but इसके बाद हम पढ़ेंगे नारद स्मृति, जो कि 400 टू 500 बीसी में लिखी गई थी, नारद ने लिखी थी। इन्होंने हमें बताया, यहाँ पे बात हुई थी एक्चुअली कोर्ट्स के बारे में, लॉ क्या होगा, कोर्ट क्या होंगे, कैसे चलाना है, आप जस्टिस कैसे दोगे, क्या हर एक चीज़ से रिलेट करा गया था। 18 टाइटल्स यहाँ दिए गए थे जिसमें 18 चैप्टर्स थे, क्योंकि हर एक टाइटल को एक चैप्टर डिनोट करता था। ठीक है, इन्होंने बेसिकली हमें बहुत अच्छे तरीके से बताया कि राजा का धर्म है जस्टिस देना, क्योंकि उस टाइम देखो राजा का ही राज हुआ करता था, राजा का धर्म है जस्टिस देना, कैसे राजा जस्टिस दिलाएगा, and everything was defined in Narad Smriti. जो जो लॉ से रिलेटेड स्मृति है वो आपकी है नारद स्मृति। ठीक है, I hope यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। इसके बाद आते हैं हमारे कमेंट्रीज सॉरी और डाइजेस्टिव्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। This is the third last, ठीक है, मतलब थर्ड लास्ट क्या थर्ड बोल लो, कुछ भी बोल लो, ये हमारी थर्ड पॉइंट पे आती है डाइजेस्टिव्स एंड कमेंट्रीज। जब हमने स्मृतियाँ पढ़ी, अब देखो इतने समय में बहुत चीज़ें खो जाती हैं। अगर मैं आपसे अब आज आप बैठे हो फिफ्थ सेमेस्टर, अगर मैं आपको बोलूँ फर्स्ट सेम के नोट्स दिखा दो तो आपने शायद वो भी नहीं संभाले हैं। कभी दे दिए किसी जूनियर को, उस जूनियर ने किसी जूनियर को दिए, वो कभी लौट के वापस नहीं, because ये मेरे साथ भी हुआ है। फर्स्ट सेमेस्टर की सोचा बीए के हैं, कभी ज़रूरत नहीं पड़ी, एक को दे दिए, एक ने कहीं दिए, पता नहीं वो कहाँ से कहाँ गई, कभी वापस ही नहीं आए वो। तो ये हो जाता है। तो लोगों के साथ क्या हुआ, स्मृतियाँ लिखी गई थी, ओवर द टाइम्स वो फेड आउट हो गई, वो खो गई, कुछ ना कुछ हो गया। तो लोगों ने क्या करा, जितनी स्मृति प्रिजर्व रह गई थी उनको रिकनसाइल करा और दोबारा से लिखा। तो स्मृतियों को जब हर एक स्मृति पे बेसिकली फोकस करा गया और you know depth में स्टडी करी गई और उसके बाद लिखी गई, वो हमारी कमेंट्रीज और डाइजेस्टिव्स बनी थी। ठीक है, तो ये बेसिकली स्टार्ट हुई थी सेवन हंड्रेड ए डी से स्टार्ट होके थाउजेंड ईयर्स तक ये चली हैं। जो लेटेस्ट मानी जाती है या जो लास्ट कमेंट्री लिखी गई थी वो थी नारद पंड-, नंदा पंडित ने लिखी थी वो विष्णु धर्मसूत्र, जिसको विजयंती भी कहता है, ये सेवनटीन सेंचुरी में लिखी गई थी। I hope यहाँ तक बात क्लियर हुई होगी। अब आ जाते हैं हमारे कस्टम्स, बेसिकली हमारे रीति रिवाज। ये क्या कहते हैं, इन लोगों ने एक चीज़ माना कि देखो हर सबसे ज़्यादा हिंदू लॉ में एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो सबसे ज़्यादा हर एक चीज़ एक ही बुनियाद पे बैठी हुई थी हिस्ट्री में, धर्म। एक राजा का ये धर्म है, ब्राह्मण का ये धर्म है, वैश्य का ये धर्म है, शूद्र का ये धर्म है। हर एक आदमी was sticking to his dharma like blindly, सही है गलत है कुछ भी है, चाहे शूद्र के साथ गलत हो रहा है, सती प्रथा गलत है, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। बस बोला है धर्म है, करना है, मैं मर जाऊंगा लेकिन धर्म पालन कर रहा है मेरे को, ठीक है।
अपने उसूलों को नहीं छोड़ा करते थे ये लोग। अगर जो, अगर हम पद्मावत मूवी भी देखते हैं, हम उनके बारे में पढ़ते हैं, तो खिलजी से राजा रतन सिंह क्यों आ रहे? खिलजी ने जो है उनके साथ बेईमानी कर ली या फिर कह लो कि उसको लड़ाई जीतनी थी तो उसने कुछ भी करा, लेकिन रतन सिंह ईमानदारी से लड़े। क्यों? क्योंकि एज बीइंग अ हिंदू राजा उनका धर्म उनको छल करने का जो है राइट या उनको अथॉरिटी नहीं देता था। इसके चलते उन्होंने पूरी उनके साथ गलत हो गया बेचारे के साथ, ठीक है। I don't want comment में कोई मुझे ज्ञान दे यहाँ बैठ के, it is just an example याद करने के लिए दे रही हूँ। सो प्लीज़ अपनी हिस्ट्री का ज्ञान लेके कमेंट सेक्शन में मत आना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बेसिकली देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना, कस्टम्स क्या होते हैं, ये बेसिकली कुछ रिचुअल्स है, कुछ काम करने के तरीके हैं। ये हर घर के अलग होते हैं, हर कास्ट के अलग होते हैं, हर रिलीजन के अलग होते हैं, ठीक है। जब हमने कोई एक फॉर्म ऑफ कोई भी एक काम को करने का एक तरीका over the years, over the generations हम फॉलो करते आ रहे हैं, कंटिन्यूस होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरे दादाजी करते थे, पापा ने नहीं करा, चाचा ने नहीं करा, आज मैं कर रहा हूँ, नहीं। कस्टम कोई चीज़ तब, कोई भी काम कस्टम तब बनेगा जब आप उसको over the years continuously follow करोगे। हमारे यहाँ पार्वती शिव जी की शादी, राम सीता की शादी सात फेरे लेके करी गई थी। आज तक हिंदू समाज में शादियाँ होती हैं, सात फेरे लेके कर रहे हैं। ये हमारे रिवाज है, ये हमारा कस्टम है। क्यों? क्योंकि हमने इसको ओवर द इयर्स फॉलो करा है। ऐसा नहीं है दादा दादी के तो सात फेरे लिए थे, मम्मी पापा ने भी लिए थे, हम नहीं लेंगे, हमारे बच्चे ले लेंगे, उनके बच्चे नहीं लेंगे, वो ले लेंगे, ऐसे नहीं है, फॉलो हो रही है वो चीज़, ठीक है। तो ये एक प्रिंसिपल सोर्स की तरह काम करते हैं और ये आपको बिल्कुल तरीके से बताते हैं कि आपको कैसे चीज़ें करनी है, कैसे रस्में करनी है, क्या करना है। इनकी जब अगर हम सीक्वेंस से पोजीशन देखें, इनको श्रुति के बाद जो है रखा गया है, स्मृति से पहले कस्टम्स को माना जाता है। तो it is like Shruti, customs और उसके बाद जो है सिग्निफिकेंस आता है स्मृति का। तो आप देख सकते हैं कस्टम की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लक्ष्मीबाई वर्सेस भगवंत बुवा ए I R two thousand thirteen का केस है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था इस केस में कि custom is an establish practice at various with general law, ठीक है। ये जनरल लॉ से डिफरेंस हो सकते हैं, लेकिन ये क्या है, एक ऐसी प्रैक्टिस है जो ओवर द इयर्स हम कर रहे हैं। एक कस्टम हो सकता है कि वो लॉ से अलग हो, या फिर हो सकता है वो किसी लोकल का हो, किसी ट्राइब का हो, या किसी फैमिली कस्टम हो, लेकिन एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, अगर कोई कस्टम आपके फंडामेंटल राइट्स के साथ वॉयलेट करता है तो वो फंक्शन नहीं करेगा। सती प्रथा फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन थी, भले ही हमारा कस्टम है ओवर द इयर्स फॉलो हो रहा था, हमने बैन कर दिया, क्यों? क्योंकि वो हमारे फंडामेंटल राइट्स के साथ नहीं जाता। So every custom has to go with your fundamental rights, उनके कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं मॉडर्न सोर्सेज पे।
मॉडर्न सोर्सेज को चार हिस्सों में डिवाइड करा गया बेसिकली इनको भी, justice, equity, good conscience, legislation और precedent. Justice, equity and good conscience क्या होता है, ये कहीं लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। इट इज़ अ प्रिंसिपल जो ओवर द इयर्स कोर्ट्स ने डेवलप कर लिया है। हमें कोई भी जजमेंट देनी है, हमें कुछ भी करना है, अगर उससे रिलेटेड हमारे पास कोई लेजिस्लेशन नहीं है, प्रीवियस कोई केस नहीं आया जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया हो, तो ये लोग क्या करते हैं, ऐसे जस्टिस देते हैं कि एक जनरल सेंस से, जिससे हार्मनी मेंटेन रहे, किसी के साथ कुछ गलत ना हो, इस तरीके से जजमेंट दी जाती है जिससे कि इक्वालिटी रहे, जस्टिस प्रदान हो और सब कुछ अच्छे से हो जाए, किसी के साथ कोई बेईमानी ना हो रही हो। इसको बोलते हैं justice, equity and good conscience, ठीक है। अगर कोई लॉ उससे रिलेट नहीं करता है, उस बारे में हमने नहीं बनाया हुआ है, तो हम इस कॉन्सेप्ट को फॉलो करके जजमेंट दे देते हैं। Legislation is basically codification. Britishers के रहते हुए भी कुछ कुछ चीज़ें कोडिफाई हो गई थी, बट हमें वो उतनी सही से नहीं, क्योंकि उन्हें नहीं पता हमारे रिवाज क्या है, हमारे लिए हमारी स्मृतियों की या हमारे लिए हमारे ऋग्वेद और हर एक वेद की क्या वैल्यू है, वो ब्रिटिशर्स को ना पता थी और वो कभी बता भी नहीं सकते थे। और उनकी एक पॉलिसी भी थी, वो पर्सनल नेटिव लॉज में बहुत ज़्यादा you know इन्वॉल्व भी नहीं होना चाहते थे। उनका मोटिव था पैसा कमाना, तो पर्सनल लॉज में इन्वॉल्व होकर कौन सा पैसा कमा रहे थे वो, तो उन्होंने इतना ज़्यादा इन पर फोकस नहीं करा। फिर हमने 1955 में आके हमने हिंदू लॉ का कोडिफिकेशन करा, जिसने में हमने मैरिज एक्ट बनाई, हमने Hindu adoption and maintenance act बनाई, Hindu succession act, Hindu minority and guardianship act बनाई, और इसके बाद भी काफ़ी सारी कोडिफिकेशन हुई है। Special marriages act I, I am not saying कि वो हिंदू लॉ से रिलेटेड है, बट I है। तो ऐसे काफ़ी सारे रिलीजन से रिलेटेड उन्होंने लॉज बनाए हैं बहुत सारे ओवर द ईयर्स, और इसका कोडिफिकेशन हुआ है, ठीक है। एक लास्ट है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट का मतलब होता है जुडिशियल डिसीजन। कितनी बार कोई लॉ नहीं भी बना होता है या कुछ भी होता है, अगर हमारे कोर्ट ने किसी केस में कोई जजमेंट दिया है तो वो हमारे लिए जो है हार्ड एंड फास्ट रूल बन जाता है, एक लॉ बन जाता है। तो ओवर द इयर्स कोर्ट्स ने बहुत सारे डिसीजंस दिए हैं। जो मैं आपको सती प्रथा वाली बात कह रही थी, ये बताई गई थी हमें कृष्णा सिंह वर्सेस मथुरा अहीर के केस में बताई गई थी, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक बात बोली थी, ठीक है। तो यहाँ पे कि-, कितनी सारी डॉक्ट्राइन्स है, जैसे गुड कंसाइंस वाली हम यूज़ कर रहे हैं, कितने प्रिंसिपल्स हैं, ये ओवर द इयर्स, या अगर आप देखो तो आपके डॉक्ट्राइन ऑफ फैक्टम वैलेट भी कहीं लिखी नहीं है, ये ओवर द इयर्स कोर्ट ने ही डेवलप करी है, ये भी आपके सिलेबस में है। फैक्टम वैलेट का मतलब होता है कि भाई हो सकता है कोई काम इलीगल है, ठीक है, लेकिन अगर आपने वो काम कर दिया है तो वो लीगल हो जाता है। वॉइडेबल मैरिज, सो मतलब हिंदू, यहाँ पे आप बोलो तो चाइल्ड मैरिज बोल सकते हो। चाइल्ड मैरिज करना गलत है, ठीक है, बाल विवाह अपराध है, नहीं करना है, लेकिन अगर आप सारे रीति रिवाज के हिसाब से वो शादी कर देते हो ना, तो वो शादी वैलिड हो जाती है। जब तक बच्चे 18 साल के नहीं हो जाते लड़का और लड़की, और वो अगर डिसाइड करते हैं एट एज ऑफ 18 कि भैया हमें नहीं रहना साथ, तो वो डिवोर्स भले ही ले सकते हैं, बट जब तक वो शादी वैलिड रहती है तो भले ही कोई काम नहीं होना था, लेकिन अगर आपने कर दिया है तो वो वैलिड हो जाता है। भले ही आपको कोई बात नहीं बोलनी थी, लेकिन अगर वो एक बात आपने वो बात बोल दी है तो आप उस बात को वापस नहीं ले सकते हैं। इसको ऐसे भी याद किया जा सकता है।
I hope कि कुछ हेल्पफुल रहे होंगे हम, आपको सोर्सेज में समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद आप जो है आई बटन में मेरी स्कूल्स ऑफ हिंदू लॉ की वीडियो मिल जाएगी, आप वो भी देख सकते हैं। Thank you so much for that. अगर आप चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, and you know how to do it. Thank you so much.